अस्सलाम वालेकुम students, कैसे हो सभी लोग? I hope कि सभी अच्छे होंगे। तो कुछ आवर्स पहले एक र्यूमर अपडेट आ गया क्लास 11th को कि रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर किया गया। तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे students ने मुझे मैसेज किए WhatsApp पर और फ़ोन भी कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अगर जो 11th class के students हैं उनका रिज़ल्ट अगर डिक्लेयर हो गया लेकिन आपने कोई अपडेट नहीं दिया, क्या ये सच है क्या झूठ है? तो इसमें से भी बहुत सारे ऐसे students का मैंने फ़ोन पिक नहीं किया, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि बहुत सारे students फ़ोन करते हैं और मैसेज WhatsApp पे करते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आप मुझे कमेंट में बता सकते हो जो भी आपको पूछना है। अदरवाइज़ आप मुझे telegram या इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करके बोल सकते हो, क्योंकि WhatsApp पे मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं किस किस को रिप्लाई, रिप्लाई दूँ, क्योंकि वहाँ, वहाँ पर बहुत सारे students हैं। लेकिन आज मैं बता दूंगा आपको जेन्युइनली कि जो रिज़ल्ट है क्लास 11th का वो कब तक आ जाएगा, क्योंकि रूमर्स, अ, दिन ब दिन फैलते जा रहे हैं। मैं जो कहूँगा 100% श्योरिटी के साथ बता दूंगा आपको कि एक्चुअली में रिज़ल्ट कब आ जाएगा। इंशाल्लाह दुआ करते हैं कि जो भी 11th में भी, अ, इंशाल्लाह उसके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, वो 12th में आराम से जाएगा, क्योंकि 11th class का ज़्यादा कुछ डिप्रेस नहीं होता। जो आपका एग्ज़ाम होता है या फिर आपका जो, उम, आपकी जो मार्किंग होती है वो भी ज़्यादा कुछ खास नहीं होती, आराम से आप पास हो सकते हो, ठीक। लेकिन आप टेंशन लेते हो क्या होगा क्या नहीं होगा, टेंशन से आपको आपका सेहत भी ख़राब हो जाएगा और आप टें-, depression में जाओगे। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप टेंशन ना ले। 11th class ज़्यादा कुछ डिफ़िकल्ट नहीं होता, फिर से बता रहा हूँ। अब रहा सवाल कि रिज़ल्ट जो है वो कब तक आ जाएगा। रिज़ल्ट जो है मैंने आपको बता दिया था, जो टाइमलाइन है आपको वो, आ, जून जुलाई के पहले ही वीक में आ गया था, ठीक। उसके पहले वीक जो है वो, आ, इसमें रिज़ल्ट आ जाएगा, यानी कि मंडे ट्यूसडे तक आपका रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर किया जाएगा इंशाल्लाह। जब आ जाएगा इन्फॉर्म मैं करूँगा, क्योंकि official website पे कोई भी, आ, मतलब नोटिफिकेशन नहीं आती कि अभी आ जाएगा, दो, दो दिन के बाद आ जाएगा, नहीं। ये मैं आपको बता रहा हूँ कि प्रिडिक्ट के हिसाब से कि दो मंडे टू ट्यूसडे तक या आपका रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर किया जाएगा। वो परसेंटेज मैं आपको इंशाल्लाह दूसरे वीडियो में बता दूंगा परसेंटेज क्या है, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी, आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं होता, इसलिए मैं छोटा-छोटा वीडियो ही बनाता हूँ आप सभी लोगों के लिए। तो चलो जी, ये छोटा सा अपडेट था आप, अ, के लिए। अगर वीडियो पसंद आए इसको लाइक शेयर ज़रूर करना और सब्सक्राइब भी करना, क्योंकि आप सब्सक्राइब नहीं करते, सब्सक्राइब भी करना। दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।